हालो और वेलकम टो देशी पटा का मैं हूँ राद नाम के साथ बिग बॉस के घर के अंदर एश्वारिया को क्याब मिल रही है उसके कर्वों की सजा भई देखें एश्वारिया को लगातार फैंस ट्रोल कर रहे हैं जिस तरीके से वो नेगिटिबली शो में नज़र आ रही है आज के एपसोड में भी आपको एश्वारिया की बड़ी लड़ाई देखने को मिलेगी विक्की के साथ क्यों क्योंकि विक्की ने नील को नॉमीनेड कर दिया है पूरे सीजन के लिए नील अपने डायलोग्स मारता है और एश्वारिया एज ओलवेज बीच में कूद जाती है लड़ने के लिए लेकिन अब एश्वारिया की हालत खराब हो चुकी है एश्वर्या कल इतना चीखी है इतना चलाई है कि उसकी आवाज उसकी नाक सब्बंद हो गई है क्या हुआ है चलिए बताती हूँ लेकिन उसे पहले आप चानल को ज़रू सब्सक्राइब कर लें और वेल आइकन को तपाते हूँ बिग बॉस के घर के अंदर सुभे सुभे जब एश्वर्या उठी तो आज उनसे उठा भी नहीं जा रहा था उनके गले में दर्ध हो रहा है और उनको जुखाम भी हो गया है एश्वर्या नील के पैर पकड़ कर ऐसे बिल्कुल ऐसे ही लेटी हुई थी मतला बैटकर सो रही थी जब सुभे वेक अप सौंग बजाया गया था इसके बाद एश्वर्या पूरे दिन आज बिस्तर पर ही लेटी रही हालत इतनी घराब थी कि रिंकु ने भी जाकर बोला कि एश्वर्या अगर तुससे नहीं उठा जा रहा है तो तू आज मत उठ मैं ही खाना बना लेती हूँ हो जाएगा मैनेज किचन का गाम और वो खानजादी जिसको एश्वर्या हमेशा गलियारती रहती है उसने का हाँ कर लेंगे रिंकु जी मैं और आप मिलकर कर लेंगे कितने लोगे हैं चार-पाश लोगों को इताख खाना बनाना है लेकिन एश्वर्या कहती है नहीं मैं हिम्मत करती हूँ उड़ती हूँ थोड़े देर में जिसके बाद किसी तरीके से वह हिम्मत करके उड़ती है और किचन में जाकर देखती है तब महाँ पर मनारा खाना बना रही थी हल्प कर रही थी दिमाग वालों की और ऐसे में वहाँ पर जाकर बैठ जाती है नील उसको कौफी पना कर देता है पर एक बा और इको शेया कि आपना पुम्टेया